हलो गाइज, विल्कम टू माई चैनल, आज हम आप लोगों के लिए दो कलर में डिजाइन लेकर आये हैं, इस डिजाइन को आप लेडिज कारडिगान बच्चों के सुटर में डाल सकते हैं, अगर जेन सुटर में डालेंगे तो ये कलर में बना कर डालेंगे, बहुत ही इस डिजाइन को हम सीधी साइट से स्टार्ट करेंगे, उल्टी साइट से केवल उल्टा बुनेंगे, तो चलिए फ्रेंज, डिजाइन को बनाना हम स्टार्ट करते हैं, तो हम डिजाइन के ऊपर से ही डिजाइन बनाएंगे, तो चलिए डिजाइन बनाना स्टार्ट करते हैं पहले हम तीन फंदा पिंग कलर से बुनेंगे एक फंदा स्लीप करेंगे फिर तीन फंदा पिंग कलर से बुनेंगे एक फंदा स्लीप करेंगे तीन फंदा पिंग कलर से बुनेंगे तो तीन फंदा pink color से बुनेंगे और एक फंदा sleep करेंगे इसी तरीके से पूरी सलाई हम complete कर लेते हैं तो देखें फ्रेंट पूरी सलाई हम complete कर चुके हैं लास्ट में भी तीन फंदा हम pink color से बुन लेते हैं अब उल्टी साइड से बुनेंगे उल्टी साइड से पिंक कलर का फंदा हम बुन लेंगे पिंक कलर का फंदा हम बुन लेंगे और यह जो हरा वाला फंदा इसको स्लीप करेंगे तो जिस फंदा को बुने हैं उसको हम बुनेंगे और जिसको sleep किये हैं उसको हम sleep करेंगे तो चलिए इसी तरीके से उल्टी साइड हम बुनकर complete कर लेते हैं तो पूरी सलाई हम उल्टी साइड में complete कर चुके हैं अब डिजाइन की तिसरी सलाई बुनेंगे सिधी साइड में धागा को हमचेंज करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे सिधा बुनेंगे फिर उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे यह जो स्लिप पिया हुआ फंदा है इसको हम पीछे से सिधा बुनेंगे यहां देखिए तीन फंदा पिंग कलर से है तो इसमें हम उल्टा बुनेंगे बीच वाला फंदा को सिधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे जो स्लीप किया हुआ फंदा है इसको हम पीछे से सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे एक फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे उल्टा बुनेंगे फिर धागा पीछे करेंगे स्लिप किया हुआ फंदा को पीछे से हम सीधा बुनेंगे तो जो pink color का तीन फंदा है अगल बगल एक फंदा उल्टा वुनेंगे बीच वला फंदाको हम सीधा वुनेंगे और slip किया हुआ फंदा को पीछे से सीधा वुनेंगे इसी तरिके से पूरी सलाई हम complete कर लेंगे तो देखिए डिजाइन की तीसरी सलाई हैं कम्प्लेट कर चुके हैं लास्ट में भी एक फंदा उल्टा और यहां शिरू करने में भी एक फंदा उल्टा बुने हैं तो अब हम मुल्टी साइड जो चौथी सलाई बुनेंगे पूरा फंदा हरे कलर से बुनकर कम्प्लेट करेंगे तो चलिए पूरा फंदा हरे कलर से बुनकर कम्प्लेट कर लेते हैं तो देखिए फ्रेंट्स पूरी सलाई हम हरे कलर से बुनकर कम्प्लेट कर चुके हैं तीं पंद हम पिंग कलर से कुलेंगे झ करें इसके बाद एक पंद हम स्कुच करप में प्लेगे के इस т crunch किलेगे इसी तरीके से पूरी सलाई हम complete कर लेंगे जिस तरह हम आप जिस तरह आपको हम पहली बार बताए हैं डिजाइन बना करके तो बहुत ही इजी डिजाइन है चलिए पूरी सलाई हम complete कर लेते हैं तो देखे फ्रेंट्स पूरी सलाई हम complete कर चुके हैं तो यह रही फ्रेंट हमारी आज की वीडियो अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक सेस्क्राइब कमेंट करें मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार